Hello friends, welcome to Anurag Singh YouTube channel. मेरे यूट्यूब चैनल पे आप सबका स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं C S I R Advanced Materials and Process Research Institute Bhopal में निकली हुई वैकेंसीज के बारे में। चलिए शुरू करते हैं। तो आप देख सकते हैं ये है Advanced Materials and Process Research Institute की ऑफिशियल वेबसाइट। इसमें आप करियर के सेक्शन में जाएंगे तो आपको ये नोटिफिकेशन मिल जाएगी। ये नोटिफिकेशन आपको लेटेस्ट अनाउंसमेंट में भी मिल जाएगी। आप यहाँ करियर पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक न्यू पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ से आप ये नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हैं। आप यहाँ देख सकते हैं परमानेंट पोजीशंस, ये सभी पोस्ट परमानेंट पोस्ट हैं। आप यहाँ पॉइंट नंबर वन में देख सकते हैं advertisement number zero three slash two zero two one. इसमें आप क्लिक फॉर मोर डिटेल्स पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक न्यू पेज ओपन हो जाएगा। आप यहाँ से ये पी डी एफ डाउनलोड कर सकते हैं। आप यहाँ व्यू डिटेल्ड एडवर्टाइजमेंट पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये पी डी एफ ओपन हो जाएगी। सबसे पहले बात करते हैं स्टार्टिंग डेट क्या है ऑनलाइन अप्लाई करने की। तो इसमें स्टार्टिंग डेट है सिक्सटीन अगस्त ट्वेंटी ट्वेंटी वन और लास्ट डेट है इसमें अप्लाई करने की fifteen September twenty twenty one. Next बात करते हैं कौन कौन सी पोस्ट की वैकेंसीज आई हैं। तो इसमें फर्स्ट पोस्ट है जूनियर सेक्रेटरीट असिस्टेंट जनरल की। इसमें total number of vacancies two है, जो दोनों ही पोस्ट जनरल कैटेगरी कैंडिडेट्स के लिए है। अब बात करते हैं सैलरी की। तो सैलरी होगी इसमें आपके लेवल टू की सेवन्थ पे कमीशन के अकॉर्डिंग, यानी नाइनटीन थाउजेंड नाइन हंड्रेड से sixty three thousand two hundred. Approx gross salary इसमें आपकी बनेगी twenty seven thousand nine hundred thirty six rupees की। इसमें मैक्सिमम एज लिमिट अप्लाई करने की twenty eight years. Next post है junior secretariat assistant finance and accounts की। इसमें total number of vacancies two है, जो जनरल कैटेगरी कैंडिडेट्स के लिए है। इसमें भी सैलरी आपकी सेम होगी, लेवल टू की आपकी सैलरी होगी सेवन्थ पे कमीशन के अकॉर्डिंग। इसमें मैक्सिमम एज लिमिट अप्लाई करने की twenty eight years. Next post है junior secretariat assistant store and purchase की। इसमें total number of vacancies one है और सैलरी इसकी होगी आपकी लेवल टू की सेवन्थ पे कमीशन के अकॉर्डिंग। इसमें भी maximum age limit twenty eight years है। नेक्स्ट पोस्ट है जूनियर STENOGRAPHER इंग्लिश की। इसमें एक वैकेंसी है जो जनरल कैटेगरी कैंडिडेट्स के लिए है। सैलरी इसमें होगी आपके लेवल फोर की सेवन्थ पे कमीशन के अकॉर्डिंग, यानी twenty five thousand five hundred से eighty one thousand one hundred. इसमें आपकी अप्रॉक्स सैलरी बनेगी thirty five thousand three hundred eighty four rupees की। इसमें मैक्सिमम एज लिमिट अप्लाई करने की twenty seven years. Next post है जूनियर STENOGRAPHER हिंदी की। इसमें total number of vacancies two है, जो दोनों ही पोस्ट जनरल कैटेगरी कैंडिडेट्स के लिए है। सैलरी होगी इसमें आपके लेवल फोर की सेवन्थ पे कमीशन के अकॉर्डिंग, यानी twenty five thousand five hundred से eighty one thousand one hundred. Approx gross salary इसमें आपकी बनेगी thirty five thousand three hundred eighty four rupees की। इसमें मैक्सिमम एज लिमिट है ट्वेंटी सेवन ईयर्स। अब बात करते हैं क्वालिफिकेशन की, क्या क्वालिफिकेशन मांगेगी। तो सबसे पहले बात करते हैं जूनियर सेक्रेटरीट असिस्टेंट जनरल की क्वालिफिकेशन की। इसमें आपसे क्वालिफिकेशन मांगी गई ट्वेल्थ पास प्लस आपके पास टाइपिंग स्पीड होनी चाहिए इंग्लिश में थर्टी फाइव वर्ड पर मिनट की या फिर हिंदी में थर्टी वर्ड पर मिनट की। नेक्स्ट पोस्ट है junior secretariat assistant finance and accounts की। इसमें क्वालिफिकेशन आपके आपसे मांगी गई ट्वेल्थ पास प्लस आपके पास अकाउंटेंसी एक सब्जेक्ट होना चाहिए, प्लस आपके पास टाइपिंग स्पीड होनी चाहिए इंग्लिश में थर्टी फाइव वर्ड पर मिनट की या फिर हिंदी में थर्टी वर्ड पर मिनट की।
नेक्स्ट पोस्ट है junior secretariat assistant store and purchase की। इसमें क्वालिफिकेशन मांगी गई आपके पास ट्वेल्थ पास होनी चाहिए, प्लस आपके पास टाइपिंग स्पीड होनी चाहिए इंग्लिश में पैंतीस वर्ड पर मिनट की या फिर हिंदी में तीस वर्ड पर मिनट की। नेक्स्ट पोस्ट है जूनियर STENOGRAPHER इंग्लिश। इसमें टोटल क्वालिफिकेशन मांगी गई ट्वेल्थ पास प्लस आपके पास टाइपिंग स्पीड होनी चाहिए इंग्लिश में चालीस वर्ड पर मिनट की। नेक्स्ट पोस्ट है जूनियर STENOGRAPHER हिंदी की। इसमें क्वालिफिकेशन मांगी गई आपके पास ट्वेल्थ पास होनी चाहिए प्लस आपके पास टाइपिंग स्पीड होनी चाहिए हिंदी में पैंतीस वर्ड पर मिनट की। अब बात करते हैं सिलेक्शन प्रोसेस की, तो आप यहाँ पर सिलेक्शन प्रोसेस देख सकते हैं। इसमें आपका ऑनलाइन एग्जाम होगा और उसके बाद आपका टाइपिंग टेस्ट होगा। मैं आपको आपका एग्जाम पैटर्न और सिलेबस आपको यहाँ दिखा देता हूँ। आप यहाँ पेज नंबर सेवनटीन में देख सकते हैं। इसमें आपका सबसे पहले रिटन एग्जाम होगा। आपका ओ एम आर शीट यानी ऑफलाइन में भी एग्जाम हो सकता है या या फिर ऑनलाइन मोड में भी आपका एग्जाम हो सकता है। इसमें टोटल क्वेश्चंस होंगे दो सौ क्वेश्चंस होंगे आपके। टोटल ड्यूरेशन होगा इसमें टू आवर्स थर्टी मिनट्स का। इसमें आपके दो पेपर होंगे। पहला पेपर होगा मेंटल एबिलिटी टेस्ट का, इसमें टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस होंगे हंड्रेड, मैक्सिमम मार्क्स होंगे इसमें टू हंड्रेड। इसमें आपकी कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी। पेपर टू आपका होगा जनरल अवेयरनेस और जनरल इंग्लिश का। इसमें आपके फिफ्टी फिफ्टी क्वेश्चंस होंगे। इसमें आपके मैक्सिमम मार्क्स होंगे थ्री हंड्रेड और इसमें आपकी वन मार्क की नेगेटिव मार्किंग होगी। इसके बाद आपका कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट होगा। इसमें आपका टाइपिंग टेस्ट होगा। इंग्लिश में थर्टी फाइव वर्ड पर मिनट की मिनिमम टाइपिंग स्पीड होनी चाहिए या फिर हिंदी में थर्टी वर्ड पर मिनट की। टाइपिंग टेस्ट आपका क्वालिफाइंग इन नेचर होगा। अब बात करते हैं आपको अप्लाई कैसे करना है, तो आप यहाँ देख सकते हैं how to apply में आपको ऑनलाइन ही अप्लाई करना है। ऑनलाइन अप्लाई करने का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप चाहें तो वहाँ से भी डायरेक्ट अप्लाई कर सकते हैं। आपको अप्लाई करने के बाद अपना एप्लीकेशन फॉर्म के प्रिंट आउट लेना है, उसको साइन करना है, अपने एप्लीकेशन फ़ी के फ़ी रिसिप्ट के प्रिंट आउट लेना है, अपने सभी self attested documents by post इस एड्रेस पे भेजना है। इसकी लास्ट डेट है thirtieth September twenty twenty one. मैं आपको एड्रेस यहाँ पे दिखा देता हूँ, आप यहाँ एड्रेस देख सकते हैं। Administrative officer C S I R Advance Materials and Research Institute, Hoshangabad road, near Habibganj Naka, Bhopal. आप यहाँ पे इस एड्रेस पे आपको बाई पोस्ट अपना एप्लीकेशन फॉर्म भेजना है। अब बात करते हैं एप्लीकेशन फ़ी की, तो इसमें एप्लीकेशन फ़ी है हंड्रेड रुपीज़। आपको ऑनलाइन ही एप्लीकेशन फ़ी पे करनी है। इसमें S C, S T, P W D, women और C S I R employees के लिए कोई भी एप्लीकेशन फ़ी नहीं है। अप्लाई करने से पहले आप एक बार नोटिफिकेशन को अच्छे से पढ़ लें और उसके बाद ही अप्लाई करें। ये नोटिफिकेशन का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप चाहें तो वहाँ से भी डायरेक्ट डाउनलोड करके इसको पढ़ सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और ऐसे ही लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।